दिल्ली के जन्पत रोड इस्तित बारह नंबर बंगला रामविला स्पासवान और उनके परिवार का कभी पता और ठिकाना हुआ करता था यही बंगला उनके आवाज के साथ साथ उनका दपतर भी रहता था तमाम लोग जो राजनिती से जुड़ेवे थे यहीं उनसे मिलते थे लेकिन यह बंगला अब उनका नहीरा परिवार इसको छोड़ का चला गया है और जो यह स्टेचू आप देख रहे हैं जिसको उखाड दिया गया है यह स्टेचू कभी रामविलास पासवान का रहता था जो बंगले को बीचो बीच लगा हुआ था लेकिन उनके चले जाने के बाद क्योंकि यहाँ पर रेल मंत्री अस्वनी वैसनों को आना है इसलिए इस स्टेचू को भी अब हटा दिया गया है हाला कि बंगले के छोड़ने का दुख उनके पुत्र चिराग पासवान को काफी रहा वो कोशिश करते रहे किसी भी तरह से यह बंगला उनके पास रहे लेकिन सरकार नहीं मानी और उनको यह बंगला छोड़ना पड़ा हाला कि चिराकी च्छा तो ये थी कि वो इसको इसमारक बनाई अपने पिता रामविलास पासवान के नाम पर एक इसमारक यहाँ पर बने लेकिन सरकार ने नियम बना रखा है कि समय रहते ही बंगला छोड़ना होता है हाला कि सरकार का कहना है कि कई बार समय बढ़ाय गया और उसके बाद फिर यह बंगला खाली कराय गया अपरेल मंत्री यहाँ पर आने हैं लेकिन राविलास पासवान का यह बंगला अपने आम में काफी वियाई पी था इसके प्रोस में ही दस जन्पत पर सोलिया गांधी रहती है प्रोस में ही उप राष्टपती का आवास है और थोड़ी दूर पर राष्टपती और परधान मंत्री का आवास है तमाम मंत्री आजुबाजुई रहते हैं जाहिरे चिराग पासवान इसको छोड़ना नहीं चाहत मैं जिस चीज के लिए एंटाइटल हूँ वही चीज मुझे मिलनी थी और मिलनी मुझे चाहिए भी तो हम लोगों ने आज तक कभी भी बाते हुई कन्वर्जेशन से एक्स्टेंशन जब तक मिलता रहा हम लोग आगे इसमें हम लोग रहते रहे जहां तक रही बात इस घर को पर्मनेंट वो कभी भी कोई ऐसी इच्छा नहीं थी यकीनन मेरे पिता जी मेरे नेता की बहुत सी यादे इस घर से जोड़ी हुई है पर इस बात को भी मानना चाहिए कि कानूनी एक प्रक्रिया होती है जिसका मैं मेरा पूरा परीवा और पूरी तरीके से समान करता है जिस चीज के लिए आप एंटाइटल नहीं है उस चीज को जबरन आप अपने पास रग भी नहीं सकते हाँ तरीके से मैं जरूर थोड़ा सा निराश हूँ उमीद बस इतनी थी कि मैं एक सेकेंड टाइमों मेंबर पार्लेमेंट हूँ मुझे एक अल्टरनेटिव अकॉमोडेशन आज की तारीक में दिल्ली में मेरे पास मेरी नानी के घर के लावब और कोई जगा नहीं है रहने के लिए वहीं मैं जा भी रहूँ तो एक अल्टरनेटिव अकॉमोडेशन अगर मुझे दिया जाता दुग मुझे इस बात की जरूर है कि मैं अकेला ही नहीं मेरे साथ कम से कम मेरे पिता जी के समय से काम करने वाले लगबग सो के करीब उनके साथ ही उनके मदद करने वाले उनके समर्थक जो इसी घर में ही रहते हैं तो ये यकायक ऐसा फैसला करने से जरूर उन सब के भी जीवन में कठनाईयां बहुत जादा बढ़ गई हैं